तो <clears throat> हमने अभी तक क्या कर लिया, एक बार हम स्टार्टिंग से थोड़ा सा रिकैप कर लें, और जितने बच्चे भी नए हैं उनको स्टार्टिंग वाली क्लास देखनी ही देखनी पड़ेगी। उसके पीछे रीज़न है, वहाँ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि income tax का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको समझना ही समझना पड़ेगा। तो <clears throat> इसलिए आप सभी स्टूडेंट को मैं यही कहूँगा कि जो नए हैं वो पुरानी क्लास दे के आगे आए तो बहुत अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। बीच में देखेंगे तो दिक्कत होगा। हाँ, जब न्यू चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा तब आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाले उस टाइम पे। तो वैसे बुक्स कब तक, उन्होंने कहा है बारह तेरह तक बुक आने की पूरी चांसेस है, तो जैसे आ जाएगा मैं बहुत जल्दी आपको इंटीमेशन दे दूंगा। तो सर एक हम इनकम टैक्स रेट्स पढ़ रहे हैं जो कि न्यू टैक्स रिजीम है, सेक्शन एक सौ पंद्रह बी ए सी जो कि डिफॉल्ट है, यानी कोई भी व्यक्ति अगर income tax अब भरने के लिए जाएगा चौबीस पच्चीस असेसमेंट ईयर के बाद, तो उसको न्यू वाला जो रेट है वही डिफॉल्ट होगा। उसके पास ऑप्शन होता है कि हम स्विच करके इस टैक्स रेट को स्विच कर सकते हैं, जो कि ओल्ड रिजीम था पहले, उसको चूज किया जा सकता है। सर दोनों में टैक्स का रेट अलग है। ओल्ड वाले में आपको deductions मिलते हैं, न्यू वाले में सिर्फ तीन डिडक्शन रखे गए हैं, बाकी सभी को एलिमिनेट कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है। इसमें सारे डिडक्शन वैसे के वैसे बने हुए हैं। फिर हमने सोचा कि सर <clears throat> person है इंडिविजुअल एच यू एफ, तो इसमें से सिर्फ और सिर्फ हम individual H U F, B O I और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन के बारे में हम पढ़ रहे हैं। Company, partnership firm, local authority, corporate society वगैरह जो भी है उनके लिए हमने टैक्स रेट पढ़ा ही नहीं है। सर टैक्स रेट का न्यू का स्लैब रेट था कि तीन लाख रुपए तक आपको कोई टैक्स नहीं देना इरिस्पेक्टिव ऑफ आप इनकम। इसके बाद आपको पांच परसेंट तीन से छः, छः से नौ पे रहेगा आपका दस, फिर पंद्रह, फिर बीस और बीस के बाद सीधा तीस, पच्चीस परसेंट बीच में नहीं है, ये याद रखिएगा। इसके बाद हमने कुछ एग्जाम्पल देखे थे। एग्जाम्पल देखने के बाद हम आ गए थे, फिर बढ़ते बढ़ते ओल्ड रिजिम पे आ गए थे। ओल्ड रिजिम पे जब हम आए तो ओल्ड रिजिम में थोड़ा सा फर्क था, थोड़ा बदलाव था। क्या क्या था, खूब सारे एग्जाम्पल देखने के बाद यहाँ एक मार्जिनल रिलीफ भी देखा था हमने। ओल्ड रिजिम में कुछ इस तरीके से था, यहाँ पे एज मैटर करता है, सिक्सटी से कम, सिक्सटी से और एटी से ज्यादा। ये एटी है मैंने शायद, अस्सी से कम और अस्सी से ज्यादा तक का रेट अलग अलग था। इसके बाद हमने इसके कुछ क्वेश्चंस देखे, क्वेश्चंस भी किए, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट क्या थे नहीं थे, उसके हिसाब से हमने सारा का सारा यहाँ पे क्वेश्चंस देखते गए और हमने करा। इसके बाद हमने दोनों को कंपेयर भी कर लिया था। लास्ट क्लास के अंदर हमने दोनों को कंपेयर भी किया था कि भैया कंपेयर के अंदर कि किस तरीके से दोनों के बीच में कंपैरिजन रहेगा, किसको किस प्रकार के टैक्स रिलीफ मिलेंगे, किसको नहीं मिलेंगे। हमने जमा बचत के ऊपर दोनों से, ओल्ड और न्यू से दोनों से कंपेयर कर लिया था। अब हम आगे बढ़ेंगे, that is हमारा अगला पॉइंट रहेगा हमारा Surcharge. सरकार ना, सरकार जो है बड़ी लालची है, गवर्नमेंट बहुत लालची है। मेहनत आप करोगे, मेहनत करने के बाद गवर्नमेंट आपसे ये टैक्स तो ले ही रही है। गवर्नमेंट मानती है कि अगर आपकी सालाना इनकम सालाना इनकम पचास लाख रुपए तक है तो आपको नॉर्मल कैटेगरी में रखा जाएगा, और पचास लाख से जैसे ही एक्सीड करेगा आपका इनकम पचास लाख एक, गवर्नमेंट समझ जाएगी कि आप साधारण व्यक्ति नहीं हो, आप बहुत अमीर व्यक्ति हो और हमें आपसे और टैक्स लेना चाहिए। ये गवर्नमेंट का कहना है, और टैक्स लेंगे, और जो अब टैक्स लेंगे उस टैक्स का नाम रखेंगे Surcharge. यानी टैक्स जो दे रहे थे वो ठीक है, उसके ऊपर भी कुछ हम एक्स्ट्रा पैसे लेंगे। क्यों ले रहे हैं? क्योंकि आप अमीर क्यों बने, आपकी गलती है कि आप अमीर बने हो, इसलिए हम एक्स्ट्रा चार्जेस और लेंगे। That is called surcharge, यानी एक्स्ट्रा इनकम पे जब बहुत हायर इनकम हो जाती है आपकी। तो Surcharge कब लिया जाएगा? जब आपकी इनकम पचास लाख से ज्यादा है। तो अगेन यहाँ पे हमारे पास दो तरीके के Surcharge निकल के आते हैं, एक डिफॉल्ट वाले में जो एक एक पाँच बी ए सी वाले में न्यू टैक्स रिजीम है, और एक पुराने वाले में। तो पहले मैं नए वाले की बात कर लूं तो नए वाले के अंदर जो ये जो है आपका आ, पहले इस वाले को मत देखिएगा अभी फिलहाल के लिए, इस वाले पॉइंट को मत देखिएगा, एक सौ ग्यारह बी एक सौ बारह बी, मैं अभी समझाऊंगा इसको ये क्या है, इसको तो हटाओ। इस इनकम की बात करते हैं सर, इस इनकम की बात करते हैं। गवर्नमेंट ने कहा, मैं इधर रेट लिख रहा हूं, ठीक है, एक रेट इधर लिख रहा हूं और इधर लिख रहा हूं as per one one five B A C, यानी न्यू वाला। मैं ना इसको ज्यादा से ज्यादा न्यू वाला बोलूंगा और दूसरे को पुराना डिफॉल्ट में।
सरकार कहती है कि अगर आप पचास लाख रुपए तक इनकम कमाते हैं तो हम आपसे कोई भी एक्स्ट्रा पैसे नहीं लेंगे, that is called surcharge. और ये सरचार्ज हम बात कर रहे हैं again individual, H U F, A O P, B O I, artificial judicial person, surcharge following आपका शैल बी एप्लीकेबल। यानी अगेन अगर आपकी इनकम पचास लाख रुपए तक है तो हम आपको साधारण मतलब कि नॉर्मल टैक्स पेयर मानेंगे। आपको एकदम से ऐसा नहीं है कि हम आपसे एक्स्ट्रा पैसा लेंगे, आप अमीर नहीं मान रहे, नॉर्मल हो, आप जैसे देते आ रहे हो दो। लेकिन अगर आपकी इनकम, गवर्नमेंट कहती है कि अगर आपकी इनकम पचास लाख रुपए से एक करोड़ हो जाती है, बीच में पचास लाख से एक करोड़ रुपए, तो हम तुम्हें प्रीमियम मानेंगे। प्रीमियम मतलब आप अमीर व्यक्ति हो तो आपने ज्यादा पैसे कमा रहे हो तो आपसे हमें एक्स्ट्रा टैक्स लेना पड़ेगा। अब एक्स्ट्रा टैक्स क्यों लिया जा रहा है? ताकि हम और लोगों की, पब्लिक की भलाई कर पाए। अब भलाई कितनी करेगी सरकार वो तो गवर्नमेंट जानती है, लेकिन एक्स्ट्रा पैसे लेंगी आपसे। अब कितना एक्स्ट्रा लेगी? जितना भी टैक्स बनेगा उसके ऊपर दस परसेंट, चाहे आप पुराने वाले में फॉल करते हो चाहे आप नए वाले में फॉल करते हो, आपको दस परसेंट का आपको देना ही देना पड़ेगा टैक्स। किस पे टैक्स देंगे अभी हम पहले रेट्स देख लेते हैं, फिर रेट्स को अप्लाई करना सीखेंगे, ठीक है ना। हम क्योंकि हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, बहुत सारे, मैं यूट्यूब पे भी वीडियो डालता हूँ तो बहुत सारे जो है आते हैं और वो सोचते हैं कि एक मिनट के अंदर बता दे तो मजा आ जाएगा। तो मैं पहले ही क्लियर कर दूं, एक मिनट वाली चीज यहाँ पे कुछ भी नहीं है। हाँ, लेकिन हम एक बार सीख लेंगे तो फिर भूलेंगे नहीं, हमें अच्छे से याद रहेगा। गवर्नमेंट ने कहा अगर एक करोड़ से ज्यादा कमाओगे, एक करोड़ तक दस परसेंट लेंगे, लेकिन एक करोड़ से दो करोड़ तक कमाते हो तो हम आपसे पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा लेंगे, चाहे नए वाले में आप आओ चाहे पुराने वाले में, पंद्रह परसेंट लेंगे आपसे एक्स्ट्रा। इसके बाद गवर्नमेंट ने कहा दो करोड़ से ऊपर कमाओगे तो हम कितना लेंगे, पच्चीस परसेंट। लेकिन पुराने वाले टैक्स में गवर्नमेंट थोड़ा ज्यादा लालची थी। पुराने वाले में उसने कहा कि भैया पांच करोड़ से अगर ऊपर होगा तो हम आपसे सैंतीस लेंगे, लेकिन नए वाले में नए वाले में बोला गया हम सैंतीस वाला नहीं है, यानी आपका दो करोड़ से ऊपर होगा, चाहे आपकी पांच करोड़ की इनकम हो जाए चाहे पचास करोड़ की इनकम होगा, पच्चीस परसेंट ही एक्स्ट्रा लेंगे। इसने लिमिट फिक्स कर दी, इसके बाद गई नहीं आगे। पुराने वाले में क्या था, ओल्ड वाले में कहते कि हम सैंतीस परसेंट तक जाएंगे, पांच करोड़ के ऊपर हुआ, दो करोड़ से ऊपर पांच करोड़ तक तो ठीक है, लेकिन पांच करोड़ से जितना ज्यादा आगे जाएगा सैंतीस परसेंट लेंगे। इस वाले टैक्स की हम बात ही नहीं कर रहे, एक सौ पंद्रह बी ए सी हम इसको बाद में बात करेंगे, ये दोनों में सेम है। पहले हम इसको सीख लें अप्लाई करने के, साहब इसको कैसे अप्लाई किया जाएगा। मैं दोनों से करके दिखाऊंगा, पुराने से भी और नए से भी। तो आइए हम इसको अप्लाई करते हैं। कोई क्वेश्चन दिखे तो हम उसको अप्लाई करें, यही क्वेश्चन बना लेते हैं, दिखे क्या हम बना ही लेते हैं। आइए सपोज करिए आपकी इनकम जो है, यहाँ मार्जिनल रिलीफ भी पढ़ेंगे, आपकी इनकम जो है वो सपोज करिए सत्तर लाख रुपए है साल की। तो ना आप साधारण व्यक्ति नहीं है, सरकार कहती है भाई आप तो बड़े मतलब रईस इंसान हैं और आपसे हम बहुत सारा टैक्स तो ले ही रहे हैं, इसके अलावा भी हमारा मन नहीं भरा तो अब और टैक्स लेंगे हम आपसे। इंडिया के अंदर टैक्स रेट है, मैं भी मानता हूं, और कंट्री में इससे भी ज्यादा टैक्स रेट है, तो आप कंपेयर कभी करेंगे तो आपको लगेगा इंडिया के अंदर टैक्स रेट ठीक है, लेकिन मैं इस बात से भी सरकार को, इस बात से भी गवर्नमेंट को मानना पड़ेगा कि और कंट्री के अंदर टैक्स रेट ज़्यादा है, लेकिन वहाँ पे फिर उस हिसाब से फैसिलिटी भी बहुत सारी चीज़ें हैं, हॉस्पिटल हैं उस हिसाब के, उस लेवल के स्कूल्स हैं, तो बहुत सारी सुविधाएं दे रहे हैं। मेरा तो ये मानना है, तो ज़्यादा टैक्स रेट कम टैक्स रेट नहीं, आप भले ही बढ़ा दीजिए लेकिन सुविधा दीजिए। यहाँ पे तो फिर बहुत सारे पॉलिटिशियन हैं, पता नहीं क्या क्या उनका चलता रहता है और जिसकी वजह से पिस जाते हैं हम लोग और पैसे टैक्स देना पड़ता है बड़े लोगों को। इनकम, ठीक है, मैं दोनों से करके दिखाऊंगा आपको, दोनों से इधर ले लेते हैं। चलिए हम करते जाएंगे, इससे एक फॉर्मेट बना लेंगे ना, फिर बढ़ते जाएंगे सर, ठीक है। ये वाला हम करेंगे ओल्ड से और ये वाला करेंगे न्यू से, ताकि आपको टैक्स रेट भी याद हो जाए, न्यू वाले डिफॉल्ट जिसे बोलते हैं। तो यहाँ पे न्यू वाले में क्या था, अप टू अगर आपकी तीन लाख इनकम है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना, और तीन लाख से लेके अगर आपकी इनकम छह लाख है तो आपको पांच परसेंट का टैक्स देना है, that is आपका आएगा पंद्रह हजार रुपए। अगर आपका छह लाख से ऊपर नौ लाख रुपए तक है तो आपके टैक्स रेट को बढ़ा दिया जाएगा और दस परसेंट दिया जाएगा, that is आपका हो जाएगा डिफरेंस पे, यानी तीस हजार। और अगर नौ लाख से लेके बारह लाख रुपए तक आपका है तो ऐसे सिचुएशन में इसको हम पंद्रह परसेंट तक बढ़ा देंगे और पंद्रह परसेंट बढ़ाने के बाद ये आ जाएगा हमारा पैंतालीस हजार। और अगर बारह लाख रुपए से आपकी इनकम पंद्रह लाख रुपए तक है तो आपकी इनकम को और हम रेट बढ़ाएंगे, that is बीस परसेंट, और ये हो जाएगा हमारा साठ हजार रुपए। अभी यही नहीं रुका, बोला इससे ऊपर अगर आपने कमाया तो हमारे केस में बैलेंस जो बचेगा सत्तर लाख में से अगर हम पंद्रह लाख माइनस कर दे तो पचपन लाख रुपए बच गए। तो गवर्नमेंट ने बोला इससे ऊपर कितने परसेंट वसूलेंगे, तीस परसेंट। ये तो लगेगा ही लगेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर आप सोच रहे हो कि सर इसमें भी कुछ मतलब के छूट वूट मिल जाए तो नहीं जी नहीं। तो पचपन लाख पे सीधा का सीधा थर्टी परसेंट, that is आपका सोलह लाख पचास हजार रुपए का टैक्स लगा।
अब टोटल टैक्स हम काउंट करते हैं कितना है, पंद्रह हजार, तीस हजार, पैंतालीस हजार, साठ हजार, सोलह लाख पचास हजार। आपको टोटल टैक्स गवर्नमेंट को देना है अठारह लाख। ओ my God, आप समझिए बात को कि अगर आपकी सत्तर लाख इनकम है तो आपको अठारह लाख तो टैक्स देना है। गवर्नमेंट ने बोला भैया तुम अभी इतने साधारण व्यक्ति थोड़ी हो, हम इतने आसानी से तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। सत्तर लाख के ऊपर अब लगाएंगे, प्लस करेंगे Surcharge, Surcharge. अब हम अगर पीछे आए मुड़ के तो Surcharge है अगर एक करोड़ तक है, सत्तर लाख तो एक करोड़ से कम है तो दस परसेंट लगेगा, चाहे कोई सा भी हो, तो दस परसेंट इसका लगेगा। एक लाख अस्सी हजार एक्स्ट्रा वसूलेंगे हम आपसे, एक लाख अस्सी हजार हम आपसे एक्स्ट्रा लेंगे, आप साधारण व्यक्ति नहीं है। तो आप समझ सकते हैं गवर्नमेंट की धांधलेबाजी। इसके बाद आपका टोटल आएगा, टोटल यानी ये आ जाएगा उन्नीस लाख अस्सी हजार। अब सरकार कहेगी अब बच्चों को भी तो आपने ही पढ़ाना है, तो चार परसेंट का अब लगाएगी सरकार सेस, और उन्नीस लाख अस्सी हजार पे चार परसेंट आएगा सेवेंटी नाइन। देखो बच्चों के पढ़ाने के नाम पे सेवेंटी नाइन टू हंड्रेड, इतने में तो बच्चों का एक साल का फीस चला जाए। तो यहां आ गया बीस लाख उनसठ हजार दो सौ, बीस लाख उनसठ हजार दो सौ रुपए आपको टैक्स भरना है सरकार को, आपको सरकार को, गवर्नमेंट को टैक्स भरना है। ये आ गया टोटल, ये आ गया सपोज करो, और ये टोटल टैक्स आ गया, और ये बना जो इसको बोलेंगे हम टैक्स लाइबिलिटी, ये जो बना है इसको बोलेंगे हम टैक्स लाइबिलिटी। थोड़ा साइज रिड्यूस करो भाई। चलो जी, क्या आपको यहां तक समझ में आया? अगर ये पुराने वाले में होता तो क्या होता सर? अप टू यहां पे तो हम मान लेते हैं साठ साल से कम का है ये, अप टू टू फिफ्टी बोलते हैं जीरो। नेक्स्ट टू फिफ्टी उन्होंने बोला पांच परसेंट। मार्जिनल रिलीफ रिबेट तो भूल जाओ भाई, रिबेट तो भूल जाओ। सत्तासी ए तो भैया पांच लाख रुपए तक ही कमाओ, पचास लाख के ऊपर कहाँ रिबेट कहाँ छूट आपको। नेक्स्ट टू फिफ्टी सीधा बीस percent, sorry next five lakh है यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा सीक्वेंस गड़बड़ चलता है। एक लाख रुपए, ओ my God. उसके बाद नेक्स्ट बैलेंस ही आ जाएगा अब तो महाराज जी, बैलेंस। तो दस लाख हो गया, दस लाख के बाद बचा हमारा साठ लाख, सीधा तीस परसेंट, एक लाख अस्सी हजार टोटल। ओल्ड रिज्म में अगर आपके पास कुछ डिडक्शन है तो बच जाओगे, नहीं तो देख लो आपके पास कितना टैक्स आ गया। हे भगवान, इतना टैक्स है, ट्वेंटी नाइन लाख, अच्छा एक लाख है वो, पाँच सौ, एक लाख, एक लाख, उन्नीस लाख, उन्नीस लाख बारह हजार पाँच सौ। इसके बाद प्लस करेंगे, आप साधारण व्यक्ति नहीं है, Surcharge दस परसेंट है क्योंकि एक करोड़ नहीं पार किया तो इतने भी आप अमीर नहीं माने जाओगे, थोड़े कम अमीर है तो टैक्स कम ले रहे हैं थोड़ा सा। यानी मैं ये कह सकता हूं टैक्स के ऊपर टैक्स ले रही है गवर्नमेंट, क्या कमाल कर रही है गवर्नमेंट। तो two one zero three seven five zero total tax. अब बच्चों को पढ़ा दो जी, cess four percent, four one five zero, अब आ जाएगा इक्कीस लाख सतासी हजार नौ सौ। तो बीस लाख यहाँ पे लगभग लगभग एक सवा लाख का डिफरेंस आ जाता है नए और पुराने में। तो आपको थोड़ा सा समझ में आया कि Surcharge कैसे अप्लाई करेंगे? पहले मुझे सच सच बताइए, आपको समझ में आया Surcharge कैसे अप्लाई होगा? तो एक क्वेश्चन मैं आपको दूं करने के लिए अभी, ताकि आप Surcharge अप्लाई करके दिखाएं। हाँ, हमारे एग्जाम के अंदर Surcharge के क्वेश्चंस नहीं आएंगे, इनकम लिमिटेड रखते हैं ये, मतलब लोगों की जो इनकम बीस तीस लाख रुपए तक की इनकम हो सकती है मैक्सिमम, इतनी ज़्यादा इनकम नहीं आएगी। लेकिन हमें जनरल पर्पस के लिए सिलेबस में है तो हमें पता होना चाहिए कि Surcharge अप्लाई कैसे करते हैं। ठीक है, उनतीस लाख पच्चीस हजार आएगा। बच्चे कह रहे हैं उनतीस लाख पच्चीस हजार आएगा, ये ना एक लाख रुपए है, दस लाख नहीं है ये, और ये अठारह लाख है, यहाँ एक जीरो कम लगाया हमने। ठीक है, अठारह लाख और एक उन्नीस लाख और ये आ गया। करेक्ट है अर्नव, सही है? कैलकुलेशन वगैरह आप भी चेक कर रहे हो? सर Surcharge एक इक्यानवे दो पांच सौ पे क्यों लगाया? एक इक्यानवे, हम Surcharge जो लगाते हैं, जो भी टैक्स निकलता है उस टैक्स के ऊपर पहले Surcharge लगता है और फिर हम क्या करते हैं, टोटल करने के बाद फिर सेस लगाया जाता है। प्रोसेस यही है हमारा Surcharge लगाने का।
हाँ, पचास लाख तक कुछ भी नहीं रहेगा। दस परसेंट कैसे लगता है? पचास लाख और दस परसेंट कैसे लगा? अठारह लाख पर दस परसेंट कैसे लगा? ये अठारह लाख पे नहीं लगेगा, आप ऐसा मत सोचिएगा पचास लाख से ऊपर वाले इनकम पे दस परसेंट लगेगा। इनकम पे नहीं, Surcharge जो लगता है, Surcharge लगता है वो टैक्स के ऊपर, यानी हम इसको बोल सकते हैं टैक्स ऑन टैक्स, टैक्स के ऊपर टैक्स लगाया गया, इनकम पे नहीं लगाया Surcharge, Surcharge लगाया गया टैक्स के ऊपर। अगर इनकम पे लगाएंगे तो भाई बहुत ज्यादा हो जाएगा ये तो। चलिए मैं एक दो सवाल और लेना चाहूंगा आपके साथ, अगर आपको यहां तक अच्छे से नहीं, एक और सवाल लेता हूं मैं। चलो आपके लिए एक और सवाल लेते हैं। आ जाओ भाई, पेज कॉपी करके, ये मेरे लिए थोड़ी सी आसानी रहेगी ताकि हम अदर अदर इनकम पे ले लेंगे। आज करोड़ों में खेलना है हमें, छोटे मोटे इनकम की बात नहीं करेंगे, करोड़ों अरबों की बात करेंगे। सपोज करो मेरा जो इनकम है एक करोड़ चालीस लाख, one point four C R, one point four C R अगर हो जाए तो क्या होगा? तो सबसे पहले अगर इनकम पचास लाख से लेके एक करोड़ तक हुआ तब तो Surcharge दस परसेंट है, लेकिन एक करोड़ से लेके दो करोड़ के बीच में हो गया, यानी एक करोड़ जो चालीस लाख लिया है वो इसी स्लैब में आ रहा है, तो वहां पे चाहे आप पुराने समय पे हो चाहे नए समय पे, Surcharge आपका पंद्रह परसेंट ही लगना है। अच्छा सर पंद्रह परसेंट लगेगा? हाँ, जो दस परसेंट लगा रहे थे वो पंद्रह लगाएंगे, आप और ज्यादा अमीर हो गए हो। तो बस यहाँ पे थोड़ी सी चीजें बदलाव होनी है जिसको मैं दोबारा करके दिखा देता हूं, क्योंकि पहले वाले स्लैब जो है वो साठ हजार रुपए तक तो इतना ही रहेगा ना, बदलेगा सिर्फ ये बैलेंस वाली बात, क्योंकि ऊपर तो इतना ही चलेगा। चलिए यहां बैलेंस कितना बचेगा सर? बैलेंस हमने अभी तक पंद्रह लाख निपटा दिया है, तो ओ my God पंद्रह लाख माइनस करोगे तो one point two five C R बचा। अब सभी पे तीस परसेंट लगाएंगे, सभी पे तीस परसेंट, तो एक करोड़ पच्चीस लाख के ऊपर तीस परसेंट, तो साहब ये बनेगा सैंतीस लाख पचास हजार, सैंतीस लाख पचास हजार। लोगों की इतनी सैलरी नहीं होती जितनी सरकार टैक्स ले रही है। सैंतीस लाख पचास हजार, उसके बाद साठ हजार, पैंतालीस हजार, तीस हजार और पंद्रह हजार। सरकार ने बोला ज्यादा नहीं टैक्स ले रहे आपसे, thirty nine lakh rupees tax दो। देख रहे हो, देख रहे हो टैक्स थर्टी नाइन लाख। अब बोला भैया अमीर हो गए आप तो, Surcharge Surcharge लाओ। अब भैया आपको दिमाग लगाना है, इनकम एक करोड़ एक्सीड हो गया तो पंद्रह परसेंट, इस पे पंद्रह परसेंट, इसके ऊपर पंद्रह परसेंट, पांच लाख पिचासी हजार तो एक्स्ट्रा ले लिया सरकार ने। अमीर होने के ये देना पड़ रहा है, अमीर हुए नहीं के सरकार ने पांच लाख एक्स्ट्रा मुझसे ले लिए। टोटल टैक्स बन गया, टोटल टैक्स बन गया हमारा ये चौवालीस लाख पिचासी हजार। बोले बच्चों को कौन पढ़ाएगा? मैंने बोला जी ये लो, ये भी पढ़ाई देते हैं, चार percent. Oh my god, one lakh seventy nine thousand four hundred. बच्चों को पढ़ाने में इतने पैसे, one seventy nine four hundred. Sir अब क्या करें? छियालीस लाख चौसठ हजार चार सौ टैक्स दोगे। इसको हम बोलते हैं टैक्स लाइबिलिटी, टैक्स लाइबिलिटी इसको बोलते हैं टैक्स लाइबिलिटी। इतने टैक्स देने पड़ेंगे छियालीस लाख, यानी भैया एक करोड़ चालीस लाख की इनकम है तो एक करोड़ भी आपकी व्हाइट मनी अगर देखोगे तो एक करोड़ से तो कम ही सैलरी बचे हैं आपके। सर क्या सचमुच इतनी सैलरी होती है लोगों की? हाँ भाई हाँ, इससे भी ज्यादा ज्यादा सैलरी होती है लोगों की। लोग बीस बीस करोड़ तीस तीस करोड़ भी सैलरी लेते हैं। जो सी ई ओ होते हैं उनकी इससे ज्यादा ज्यादा इनकम होती है। तो ये चीजें पॉसिबल है। सर टैक्स गवर्नमेंट ले लेती है जब टैक्स ज्यादा लोग पे ही नहीं करते हैं इंडिया में। सर इतना टैक्स गवर्नमेंट ले लेती है जब, हाँ मनन का कहना है सर इतना टैक्स लेती है तभी तो टैक्स की चोरी होती है। और आप सभी को यही तो सिखाया जाएगा कॉमर्स के अंदर। अब मान लो मैं एक चीज देखो बताना चाहता हूं कि इसके छियालीस लाख रुपए के टैक्स बन रहा है, ठीक है ना। अब आप मेरे पास आए, सर मेरी इनकम एक करोड़ रुपए है, छियालीस लाख का टैक्स है। मैंने बोला मैं कुछ प्लान करूंगा आपके लिए, कानून के रहते हुए, कानून को मानते हुए, कुछ तरकीब निकालते हुए मैं आपकी टैक्स लाइबिलिटी चालीस लाख से मैं आपकी लाइबिलिटी बीस लाख कर दूंगा। यानी मैं कुछ लगाऊंगा अपना दिमाग और उससे जितना सीखा है, कहां कहां इन्वेस्टमेंट कर लें, क्या कर लें, कैसे अपनी इनकम को घटाएं, वो सारी चीजें बताऊंगा और आपकी इनकम को मैं ये छियालीस लाख से बीस लाख करके आपके छब्बीस लाख बचा दूंगा। आप कहोगे अच्छा मेरे छब्बीस लाख बचाओगे? मैं कहा जी हाँ, मैं आपके छब्बीस लाख बचाऊंगा। आप बोलोगे कितनी फीस है, आप जल्दी जल्दी बताओ और मेरे छब्बीस लाख बचाओ। मैंने बोला मेरी ज्यादा फीस नहीं है, मैं तीन लाख रुपए लूंगा इस काम के आपसे। आप मुझे फटाक से तीन लाख रुपए दोगे और तेईस लाख रुपए तो तब भी बच रहे हैं, और मुझे तीन लाख रुपए एक क्लाइंट से मिलेगा और मैं दिमाग लगाऊंगा रात दिन पढ़ के कुछ नियम रूल को निकाल के इनके इनकम को कम करके दे दूंगा। यही तो एक चार्टेड अकाउंटेंट की कमाई होती है, यही तो एक टैक्स प्लानर की कमाई होती है। जब आगे income tax के अगर फील्ड में आप कहीं जाओगे तो ऐसे ही तो आपकी इनकम जनरेट होगी, और ऐसे इनकम जनरेट होने के बाद आप पूरे साल कुछ नहीं कमाओगे। लास्ट के तीन चार महीने में इतना कमा लेते हैं कि पूरे साल बैठ के खाते हैं ये सी ए, चार्टेड अकाउंटेंट जितने भी होते हैं। हालांकि तो अब तो पूरे जी एस टी तो पूरे साल चलता है, तो ये सारी चीजें सच्चाई है। चलिए सर कोई बात नहीं, अब आगे से यही कर लेंगे। एक करोड़ तीस लाख, एक करोड़ तीस लाख, एक जीरो और लगेगा भाई। हम्म के thirty percent, thirty nine lakh, इसको तो और पुराने वाले में तो और मर गए लो। थर्टी नाइन लाख, चालीस लाख बारह पांच सौ। सरकार ने कहा अच्छा इसमें Surcharge दो, Surcharge क्या लिख दिया मैंने, ये Surcharge दो। ओके कितने परसेंट देने हैं सर? भाई इनकम देखो फिर बताओ, इनकम है आपकी एक करोड़ से ऊपर तो पंद्रह परसेंट। ओहो तो यहाँ पे तो सरकार ने छह लाख, जिसने पुराना रिज्यूम लिया होगा वो तो छह लाख में फंस गया। क्या सच में सर आप इतने पैसे बचा सकते हो प्लानिंग से? जी बचते हैं पैसे, आप आगे सीखेंगे, यकीन नहीं मानेंगे, आप सीखेंगे ये सारी चीजें। ओहो अब इसके बाद बच्चों को पढ़ाना है, सेस फोर परसेंट। आपकी शादी हुई हो चाहे नहीं हुई, बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसे देने हैं पहले। देख लो कितना कमाल है इंडिया के अंदर, आपके बच्चे हैं कि नहीं हैं मैटर नहीं करता, इनकम है तो पढ़ाओ बच्चों को, पढ़ाना तो पड़ेगा आपको बच्चों को, ऐसे थोड़ी छोड़ेंगे सरकार। One eight four five seven five, एक लाख चौरासी हजार बच्चों के नाम पे ले लिया। Four seven nine eight nine five zero, ये है हमारी टैक्स लाइबिलिटी, ये है हमारी टैक्स लाइबिलिटी। क्या इतनी सी बात आपको समझ में आई है अभी तक? बताइए क्या आपको समझ में आया ये सारी बातें जो बच्चे शुरू से हैं? सर इंडिया में कितने परसेंट लोग टैक्स भरते हैं? बहुत फ्यू परसेंटेज है, ऐसा नहीं है कि बहुत लोग भरते हैं, सिर्फ ऐसे रेट्स हैं और सुविधा नहीं है जिसकी वजह से बहुत कम, आप मान के चलो बारह पंद्रह परसेंट ही लोग भरते होंगे, वो भी नहीं, शायद बारह पंद्रह परसेंट भी शायद मैंने डेटा ज्यादा बता दिया, उससे भी कम लोग टैक्स भरते होंगे। चलिए सर एक और सवाल हो जाए, एक और सवाल हो जाए। चलो मैं एक सवाल ना देके मैं होमवर्क में दूंगा उस सवाल को, उससे बेहतर है कि मैं आपसे पूछ लूं पूछ लूं मैं होमवर्क में दूंगा वो सवाल और वो मैं आपसे पूछना चाहता हूं आपके मन की बात। सपोज करो फिर अगली क्लास में इसके आपको आंसर देंगे, ठीक है। मैं अपना इतनी तैयारी अगली क्लास की कर रहा हूं। मैं सपोज करो जो इनकम मैंने बताया वो इनकम बढ़ा के मैं कर दूं इनकम, मैं इनकम कर दूं तीन करोड़ रुपए, थ्री सी आर। अगर मैं अपनी इनकम तीन करोड़ कर देता हूं तो Surcharge कितना लगेगा? याद रखना मैंने बताया इनकम तीन करोड़ है तो Surcharge कितना लगेगा। सर रेट तो दिखाओ, रेट तो दिखाओ, कमेंट में बताना है। बताओ मेरी इनकम तीन करोड़ है, अब बताओ Surcharge कितना लगेगा, Surcharge कितना लगेगा, Surcharge कितना लगेगा बताओ जल्दी। मेरी इनकम तीन करोड़ है तो बताओ Surcharge कितना लगेगा, बताइए बच्चों Surcharge कितना लगेगा। हितेश ने पच्चीस परसेंट, कृष्णव ने पच्चीस परसेंट, ईशान ने पच्चीस, सभी बच्चों ने जवाब देने दिया और दे भी रहे हैं पच्चीस परसेंट। Very very good. यानी आप क्या जो मैंने एक करोड़ तीस आ, तीन करोड़ की इनकम लिखा उसके ऊपर क्या आप income tax liability calculate कर पाएंगे अपने आप अगर होमवर्क दें तो? क्या आप उसके ऊपर income tax liability कैलकुलेट कर पाएंगे? बताइए मुझे, क्या income tax लायबिलिटी आप कैलकुलेट कर पाएंगे उस पे? यस सर। तो चलो जी, वो दिया आपने, एक बच्चे ने बोला यस सर, मैंने मान लिया, सभी ने बोल दिया, हालांकि बहुत बच्चों ने बोला हो जाएगा। तो ये रहा होमवर्क। इसमें होमवर्क में लिखना कुछ नहीं है, लिख लो रजिस्टर पे तीन करोड़ की इनकम है तो कितना होगा। एक और सवाल पूछते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, ये भी होमवर्क में देंगे। क्वेश्चन नंबर टू, अगर आपकी इनकम छह करोड़ है, अगर आपकी इनकम छह करोड़ रुपए है, और इनकम की मैं बात कर ही रहा हूं तो ये इनकम कुछ इनकम को छोड़कर है, ये इनकम फिलहाल मैं आपकी बात कर रहा हूं। अगर आपका इनकम छह करोड़ है तो कितना टैक्स होगा छह करोड़ पे? आप बताओ, दोनों में बताना, दोनों में बताना, छह करोड़ है तो कितना टैक्स होगा, छह करोड़ है तो कितना टैक्स होगा। अगर छह करोड़ रुपए आपकी इनकम है साल की, छह करोड़ साल की, मजा आ जाएगा, एक साल भी कमा के फिर पूरी जिंदगी बैठ के ब्याज खाना है। छह करोड़ रुपए इनकम तो कितना होगा सर? ओल्ड में सैंतीस परसेंट और न्यू में पच्चीस ही रह जाएगा। वेरी गुड, आपने बताया सर ओल्ड में तो रहेगा आपका सैंतीस परसेंट तक चले जाएगा, लेकिन न्यू वाले में अब भी पच्चीस परसेंट ही Surcharge लगेगा। मुझे बस इतनी सी बात आपको समझानी थी, जो कि मैंने दो एग्जाम्पल को आराम से तसल्ली से मैं समझा पाया हूं आपको। सभी बच्चों ने जवाब दे दिया। अगेन मैं कहूंगा एग्जाम में ये टॉपिक नहीं पूछा जाता, लेकिन पता तो होना चाहिए भैया सरकार कितना पैसा ले रही है। सभी बच्चों ने, अर्नब ने, शिवम ने, सभी बच्चों ने सही ठीक ठीक रेट बताया।
अच्छा सर चलिए और कुछ कराइए। अब करेंगे हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, हम करेंगे मार्जिनल रिलीफ। Marginal relief. अब ये मार्जिनल रिलीफ यहां भी आ गया, जी हाँ यहां भी आएगा मार्जिनल रिलीफ। सर वहां भी था, कहां था याद आ रहा है मार्जिनल रिलीफ? सर हाँ, न्यू टैक्स रिजीम में था, वो सात लाख अट्ठाईस हजार की कुछ अमाउंट के ऊपर मार्जिनल रिलीफ लग जाता था और हम परेशान थे इतने, जिसका पूछो मत सर, बड़े टेंशन में रहते थे उसके अंदर। तो तो चलिए अब मैं अपनी इनकम बता रहा हूं, अब मैं अपनी इनकम बता रहा हूं। सपोज करो पचास लाख या इक्यावन लाख बता देते हैं यार अपनी इनकम, इक्यावन लाख, इक्यावन लाख, इक्यावन लाख रुपए, ठीक है, सगन का पैसा इक्यावन लाख रुपए, इक्यावन लाख रुपए मेरी इनकम है। अब दोनों से कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, दोनों से कैलकुलेट करते हैं तो आप देखिएगा क्या होगा। यानी आप मुझे बताइए, अगर मेरी इनकम पचास लाख होती तो क्या मैं सरचार्ज के लफड़े में पड़ता या बच जाता? ये बताओ, अगर इनकम मेरी पचास हजार पचास लाख ही होती तो मैं सरचार्ज लगने से बच सकता था। कम वक्त एक लाख रुपए की इनकम ज्यादा कमा लिया, उससे मैं सरचार्ज के लपेटे में आ गया हूं, उससे मैं सरचार्ज के लपेटे में आ गया हूं, बच जाते। आ, नायब का कहना है सर एग्जाम में कैसे? एग्जाम के अंदर अभी धीरे धीरे, अभी तो कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर रहे हैं, ये चैप्टर खत्म होने के बाद एग्जाम वाले क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। सर नो सरचार्ज, अच्छा सर ये सिर्फ फंस गया, ये फंस गया, ये कम वक्त कितने एक लाख रुपए कमा के फंस गया ये। चलो सर अब बैलेंस वाला निकाल लें, सारी चीजें ऊपर की तो सेम ही रहेगी, ये तो सेम है इसलिए मैंने एक बार लिख लिया। बैलेंस कितना बचेगा? आ, हमारे निकल चुके हैं पंद्रह लाख, पंद्रह पैंतीस, छत्तीस लाख, छत्तीस लाख के ऊपर तीस परसेंट लगेगा, छत्तीस लाख के ऊपर तीस परसेंट आ जाएगा हमारा दस लाख अस्सी हजार, और टोटल बारह लाख तीस हजार। अब इस पे Surcharge लगेगा क्या? इसके ऊपर Surcharge लगेगा? कमेंट में बताइए आप, क्या इस पे Surcharge लगेगा? थोड़ा तो बताइए आप, क्या इस वाले पे Surcharge लगेगा? सर एक बार वन पॉइंट फोर करोड़ दिखा देंगे, अभी दिखा देंगे। आप बताइए, थोड़ा तो बताइए, क्या इस पे Surcharge लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए? कमेंट में बोलिए।
यस सर लगना चाहिए, Surcharge लगना चाहिए, लगना चाहिए। अब कितने परसेंट लगना चाहिए कोई मुझे ये भी बताओ, मैं भूल गया हूं, मुझे बताओ कितने परसेंट Surcharge लगाऊं इस पे, कितने लगाऊं, ये बारह लाख तीस हजार पे कितने परसेंट लगाऊं, कितने परसेंट लगाऊं, लगाना चाहिए, लगना चाहिए, कितने परसेंट लगना चाहिए ये बता दीजिए मुझे। Surcharge कितने परसेंट लगना चाहिए, कितने परसेंट लगना चाहिए? दस परसेंट, सबसे तेज आंसर आ गया, दस परसेंट Surcharge. और दस परसेंट निकाले, दस परसेंट, ये क्या हुआ? हे भगवान, ये क्या हुआ? मेरी इनकम बढ़ी कितनी? एक लाख रुपए, और मुझे Surcharge कितना भुगतना पड़ रहा है? एक लाख तेईस हजार। आप खुद सोचो, अपने मन के ऊपर हाथ रख के सोचो, क्या ये जायज है? मैं अगर पचास लाख रुपए तक कमाता तो मैं Surcharge ही नहीं देता। चलो माना एक लाख एक्स्ट्रा कमा रहा है, मैं Surcharge दे दूं, लेकिन एक लाख एक्स्ट्रा कमाने के लिए क्या मैं आपको एक लाख तेईस हजार का Surcharge दूं? इससे अच्छा तो एक लाख रुपए अगर मुझे कोई देगा, मैं बोलूंगा मत दे भाई, एक लाख रुपए मत दे, मुझे सरकार को तेईस हजार अपने जेब से लगा के और देने पड़ेंगे, तू ही रख ले एक लाख रुपए, मेरी इनकम कर दे पचास लाख रुपए। तो यहां ये प्रॉब्लम आ गई। ज्यादा जब इनकम होती है साठ लाख, सत्तर लाख, अस्सी लाख, तब तो सही था, लेकिन जब थोड़ा सा इनकम बढ़ता है तो Surcharge का अमाउंट तो टोटल टैक्स पे आके बहुत ज्यादा हो जाता है। तो सरकार ने कहा भाई ये तो जेन्युइन प्रॉब्लम है, तो यहां पे इनको देना चाहिए मार्जिनल रिलीफ, मार्जिनल रिलीफ। तो टोटल बना हमारा ये, टोटल बना हमारा ये, टोटल बना तेरह लाख तिरपन हजार। सरकार ने कहा दो मार्जिनल रिलीफ, तो मार्जिनल कितना दोगे सर? सर मार्जिनल रिलीफ जितना आपका इनकम बना वो पूरा सरकार को जमा कर दो, यानी मार्जिनल रिलीफ बनेगा हमारा, मार्जिनल रिलीफ मिलेगा हमें। इधर फॉर्मूला लिख देता हूं, आप ध्यान रखिएगा, फॉर्मूला लिख देते हैं, ध्यान दीजिएगा। Surcharge माइनस में एक्स्ट्रा इनकम, किससे? फिफ्टी लाख से, यानी जितना आपका Surcharge था उसमें माइनस कर दो एक्स्ट्रा इनकम। कौन सा एक्स्ट्रा इनकम? जितना कमाया। तो हम बोलेंगे सरकार के पास जाएंगे, बोलेंगे सरकार ये बात गलत है, मेरी इनकम एक लाख बढ़ी ना, तुम एक लाख रुपए रख लो, तेईस तो मैं नहीं दूंगा भाई अपनी जेब से। या तो आप बोलो जिससे मैंने एक लाख लिए मैं उसको वापस कर देता हूँ, काम ही छोड़ देता हूँ, मैं नहीं कर रहा उसका काम। सरकार ने बोला कोई बात नहीं, आप एक लाख जो एक्स्ट्रा कमाया उसी को दे दो मुझे, तेईस हजार हम आपसे जेब से नहीं निकलवा रहे। तो यानी यहाँ पे अगर देखा जाए तो one twenty three माइनस में आपका हंड्रेड, यानी आपको हंड्रेड मतलब हंड्रेड थाउजेंड है ये एक तरीके से, तो आपको मार्जिनल रिलीफ मिलेगा यहाँ पे तेईस हजार का, और जो बैलेंस बचेगा उसके ऊपर आपको बच्चों को पढ़ा देना है, उसके ऊपर बच्चों को पढ़ा देना है एक लाख तैंतीस हजार, सॉरी तेरह लाख तीस हजार रुपये। बताओ इक्यावन लाख कमाया, तेरह लाख टैक्स भर दिया, क्या बचेगा यार। प्लस बच्चों को पढ़ाओ, सेस चार परसेंट, ये लो तिरपन हजार दो सौ, तिरपन हजार दो सौ, ये आ गया वन थर्टी एट बत्तीस सौ। ये टोटल टैक्स बन गया, ये टोटल क्या बन गया टैक्स। तो सेम मार्जिनल रिलीफ यही है और इसमें से हम माइनस कर देते हैं। सर यहाँ पे भी कुछ ऐसा होगा क्या? बिल्कुल होगा ना। यहाँ पे ले लो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यहाँ पे मार्जिनल रिलीफ चेक करते हैं। आपकी इनकम दस लाख तक तो यहाँ एग्जॉस्ट हो चुकी है, और दस लाख से अगर मैं ऊपर जाऊं, दस लाख से अगर ऊपर जाऊं तो दस लाख से ऊपर कितना बनता है, कितना बनता है, कितना बनता है, पच्चीस इक्यावन लाख से दस लाख से इकतालीस लाख, तो इकतालीस लाख पे हमारा बनेगा सर दस परसेंट, सॉरी दस परसेंट बोल दिया, तीस परसेंट। इकतालीस लाख से ऊपर बनेगा हमारा थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट, तो इकतालीस लाख पे थर्टी परसेंट जो कि बारह लाख तीस हजार, बारह तीस प्लस एक लाख प्लस बारह पाँच सौ, तेरह लाख बयालीस हजार पाँच सौ प्लस करेंगे Surcharge, Surcharge क्या लिख रहा हूँ बाबा, दस परसेंट। सर यहाँ तो और बुरे फंसे, यहाँ पे तो एक लाख चौंतीस हजार दो सौ पचास रुपए का टैक्स देना है। इनकम बढ़ी मेरी एक लाख और एक चौंतीस का मैं टैक्स दे दूं एक्स्ट्रा, तो ना भाई ना, आपको मिलेगा मार्जिनल रिलीफ। पहले इसको प्लस कर लीजिए, एक सैतालीस, एक सैतालीस सड़सठ पचास लेस होगा मार्जिनल, और मार्जिनल रिलीफ होगा आपका टोटल टैक्स जो बना है हमारा एक्स्ट्रा जो Surcharge है कितना है एक लाख चौंतीस हजार दो सौ पचास माइनस में एक्स्ट्रा इनकम एक लाख, यानी भैया चौंतीस हजार दो सौ पचास, चौंतीस दो सौ पचास माइनस कर दो, चौंतीस दो सौ पचास, ये बचा आपके पास एक लाख चौवालीस हजार सॉरी चौदह लाख बयालीस हजार पाँच सौ। इसके ऊपर बच्चों को पढ़ा दो, फोर परसेंट का सेस, फोर परसेंट का सेस, ओहो एक चौवालीस पच्चीस सौ, फोर परसेंट का सेस, सत्तावन सात सौ, सत्तावन सात सौ, ये आ गया पंद्रह double zero two double zero. ये आ गया हमारा टैक्स लाइबिलिटी, इसको टैक्स लाइबिलिटी बोलते हैं। और इस टैक्स लाइबिलिटी को हम सरकार को पंद्रह लाख रुपए दे देंगे और हमारे पॉकेट में पैंतीस लाख बचेंगे, और यहाँ पे कमाएंगे तो थोड़े ज़्यादा बच जाएंगे। यही तो बताना है हमें, सामने वाला व्यक्ति पैसे तो कमा रहा है लेकिन वो टैक्स प्लानिंग नहीं जानता। अब हम उसे दोनों से निकाल के बताएंगे। अगर उसने मेरी फीस कम दी, मैं बोलूंगा पुराना वाला तेरे लिए बढ़िया है, मर तू अब भर इससे ज्यादा टैक्स। अगर उसने मेरी फीस समय पे दे दी तो मैं उसके, अगर सिंपल कुछ दिमाग भी ना लगाऊं तो मैं उसके बहुत पैसे बचा सकता हूं। फॉर एग्जाम्पल आपके सामने है, अगर मैं नए में उसे भेज दूंगा तो मोटा मोटी उसका डेढ़ लाख रुपए के आसपास, सवा लाख रुपए के आसपास तो बच ही जाएगा उसका। अगर मुझे पचास हजार दे देता तो मैं सवा लाख बचवा दूंगा उसके। तो यही चीजें हैं। तो क्या आपको मार्जिनल रिलीफ समझ में आया? मार्जिनल रिलीफ क्या है कि ऐसे सिचुएशन बहुत कम होते हैं कि जब आपकी इनकम बहुत, जैसे कि आपको एक लिमिट दे रखी है पचास लाख, पचास लाख से एक रुपए स्लाइडली इनकम बढ़ा लेकिन Surcharge तो ज्यादा बढ़ेगा। सेम ऐसे आपका मार्जिनल रिलीफ कब आएगा, मार्जिनल रिलीफ कब आएगा, मान लेते हैं मार्जिनल रिलीफ कब आएगा, मान लो आपकी इनकम दो करोड़ से, मैंने बोला एक करोड़, अगर एक करोड़ से एक लाख इनकम हो जाएगा तो एकदम से पांच परसेंट का चेंज आ गया, एक करोड़ एक लाख पे, यानी एक लाख बढ़ते ही हमें पांच परसेंट और एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, और जो कि पांच परसेंट लगभग लगभग बहुत ज्यादा अमाउंट बन जाएगा, एक लाख से ज्यादा बनेगा, तो यहां भी मार्जिनल रिलीफ होगा। अगर मेरी इनकम होती यहाँ सत्तर लाख रुपए, मेरी इनकम अस्सी लाख रुपए, तो कहाँ मार्जिनल रिलीफ होता, तीस लाख के बराबर थोड़ी ना टैक्स बढ़ जाता। यहाँ एक करोड़ अगर अगर हमारा होता है एक हजार, तो इनकम बढ़ी एक हजार और टैक्स का बर्डन आया पांच परसेंट, जो कि बहुत ज्यादा होगा, तो यहाँ मार्जिनल रिलीफ एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे दो करोड़ अगर दस लाख रुपए, दो करोड़ अगर एक लाख या दो लाख रुपए होगा तब भी मार्जिनल रिलीफ एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे अगर पांच करोड़ से ऊपर जा रहा है, वो पुराने वाले केस में था, तो वहां भी मार्जिनल रिलीफ एक्टिवेट हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से आप समझ पा रहे होंगे कि मार्जिनल रिलीफ कब एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है ना। तो मार्जिनल रिलीफ दिया जाता है हमें जो कि है हमारे पास। तो सर और कोई सवाल दो ना, ऐसे ही सवाल दो, तो दो क्वेश्चन दे दिया, तीसरा क्वेश्चन लो आप। क्वेश्चन नंबर थ्री, मेरी इनकम एक crore one point one C R. Question number चार, मेरी income two point one C R. ये भी होमवर्क में, इन दोनों में मार्जिनल रिलीफ लगेगा जो कि आपको करके दिखाना है, दोनों में मार्जिनल लगेगा जो कि करके दिखाना है, ठीक है। सर कितना लिमिट तक मिलेगा मार्जिनल रिलीफ? लिमिट ऐसा कुछ नहीं है, जब आप कैलकुलेशन करोगे तो निकलेगा, वो एग्जैक्ट नहीं निकाला मैंने, मैंने कैलकुलेट नहीं किया, आप निकालोगे तो लगभग लगभग ये आ जाएगा, तीनों केस में अलग अलग आएगा।
लिमिट एज सच नहीं, आप जब कैलकुलेट करोगे तो आपको दिख जाएगा यार इनकम इतनी बढ़ी, Surcharge इतना बढ़ गया, तो उस टाइम पे आप माइनस कर दोगे। तो income tax के अंदर तो बहुत यूज होता है, इसलिए वो कुछ डिजिट निकाल लिया मैंने। ये बहुत कम यूज होता है तो इसका डिजिट नहीं निकाला। जब हम कैलकुलेट करते हैं ना किसी का टैक्स वगैरह तो हम वैसे ही पता कर लेते हैं, तो इसका निकाला नहीं है। किसी दिन चलो मैं खाली बैठूंगा तो ये लिमिट भी मैं खुद ही कैलकुलेट करके बता दूंगा, इससे ज्यादा पे तो नहीं लगेगा, ठीक है ना, नहीं लगेगा। सारी चीजें प्रैक्टिकल है चीजें ये। अब आ जाओ सर, इतनी सारी चीजें बता दी आपने, क्वेश्चन भी होमवर्क में दे दिया, मार्जिनल रिलीफ वाला ये था। आप बड़ी देर से इनकम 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 चिल्ला रहे हो, इनकम इनकम। अब मैं बात करूं इनकम की, ध्यान देना। सरकार कहती है कि आपकी इनकम जब हमें बताओगे तो हम पांच जगह से हो सकती है आपकी इनकम, पांच हेड, पांच ही जगह से भैया आप इनकम कमाओगे, ऐसा नहीं है कि आपको और कहीं से आएगा। कौन कौन सा? नंबर वन, हो सकता है आप नौकरी करते हो तो आपकी इनकम जो आएगी कहां से आएगी? सैलरी से। अगर आप क्या करते हो? जॉब, तो आपकी इनकम कहां से आएगी? सैलरी से। दूसरा बोला गया अगर आपको किराया मिलता है, रेंटल इनकम, रेंटल इनकम, अगर आपको किराया मिलता है तो आप मुझे क्या बोल के टैक्स दोगे? तो आप मुझे बोलना आपकी इनकम है किससे, रेंट कहां से आता है? घर से आता है, तो ये होगा house property, house property, salary तो सैलरी में जाएगा, हाउस प्रॉपर्टी इनकम। यानी सर अगर मैं सैलरी करूंगा तो मेरी इनकम क्या मानी जाएगी? सैलरी हेड में। अगर मैं रेंट से पैसा आ रहा है मेरा तो कहां जाएगा? हाउस प्रॉपर्टी के इनकम में। ओहो सर मैं व्यापारी हूं, मैं बिजनेस करता हूं, मैं मान लो समोसे की दुकान लगाता हूं, मैं टी स्टॉल लगाता हूं, मेरी परचून की दुकान है, मेरी फैक्ट्री है, इतने सारे कोई भी बिजनेस हो तो आपकी इनकम माना जाएगा business profit, profit gain, business and profession.
प्रोफेशनल, जिसको हम पी जी बी पी भी बोल देंगे। यानी तीन जगह से इनकम हो गई, जॉब करोगे तो इनकम सैलरी हेड में, रेंट से आ रहा है तो हाउस प्रॉपर्टी में, प्रॉफिट पीजीबीपी इनकम हो जाएगा अगर आप बिजनेस कर रहे हो। ओहो, चौथी इनकम, आप अगर क्या काम है आपके कहीं पुराने टाइम पे, पुराने टाइम पे, एक सेकंड, आपके कहीं पुराने टाइम पे, बहुत पहले टाइम पे आपके फादर ने या किसी ने कोई जमीन ले रखी या आपने ही जमीन लिया है और एक लाख रुपए का जमीन लिया और अचानक से वो बीस लाख का बेच दिया, ओहो उन्नीस लाख का फायदा। आपने शेयर मार्केट में पैसा लगाया और एकदम से कमाई कर ली, आपने हजार रुपए लगाया एकदम से एक लाख हो गया, ओहो इतनी कमाई। तो ऐसे जिसके अंदर आपके हाथ पैर गंदे नहीं हो रहे, आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही, तो ऐसे इनकम को हम बोलेंगे जैसे कि आपका घर बेचकर, यानी क्या करा आपने, हाउस को सोल्ड कर दिया, वहां से पैसा आ गया, या फिर आपने शेयर मार्केट में पैसा लगा दिया, शेयर मार्केट में ऐसी जगह से इनकम। वैसे कि हालांकि ये पूरे पूरे चैप्टर है जिसमें महीना महीना भर लेंगे, जब मैं सैलरी पढ़ाऊंगा तो मैं एक महीना ले लूंगा इसके अंदर सैलरी में। क्या मजाक कर रहे हो सर, एक महीना लोगे सैलरी को समझाने में? जी हाँ, जब मैं हाउस प्रॉपर्टी करवाऊंगा तो उसमें भी पंद्रह पंद्रह दिन, ये सभी चैप्टर्स हैं आपके, मेन चैप्टर्स हैं। इसको रखेंगे हम सर कैपिटल, कैपिटल गेन में, कैपिटल गेन में। यानी सर हम इनकम कितनी कमा रहे हैं, पांच हेड है, एक है सैलरी, एक है हाउस प्रॉपर्टी, एक है पीजीबीपी, एक है कैपिटल गेन। पांचवा अब मुझे याद नहीं आ रहा, आपको जो याद आ रहा हो, इंटरेस्ट हो, या आप सट्टा लगाते हो, गैम्बलिंग हो, या आपके अदर डिविडेंड का पैसा हो, कोई भी पैसा हो, उस केस के अंदर उसको बोल देंगे भैया ये तुम्हारा अदर सोर्स की इनकम है। ये मेनली पूरा income tax, जिसको ये पांच चीजें आ गई उसको income tax का पूरा ज्ञान हो गया, उसको पूरा income tax आ गया। ये पांच, जैसे अकाउंट्स में पढ़ते थे ना कि आपको final account, P and L और थोड़ा सा जनरल एंट्री आ जाए तो लगभग लगभग अकाउंट्स की नॉलेज हो जाती थी। ऐसे income tax की कहानी है भाई साहब। income tax आ गया तो मतलब ये पांच चीजें आई तो income tax के आप राजा हो। income tax के अंदर आपको कोई मात नहीं दे सकता, आप income tax के अंदर एकदम पक्के खिलाड़ी बन जाओगे अगर ये आपको पांच चीजें आ जाए तो। इसी को तो सीखेंगे हम।
अच्छा सर, अभी जो इनकम विनकम की बात कर रहे थे उसका ये तीन जगह से, ये तीन, एक दो और तीन, अगर वो ये तीन जगह से इनकम हुई, इन तीन जगह से, तो ऐसे सिचुएशन में वो Surcharge एप्लीकेबल होगा जो हमने सीखा है, वो Surcharge एप्लीकेबल होगा जो सीखा है। कैपिटल गेन जो होता है ना, ये टैक्सेबल होता है एक सौ बारह में और एक सौ ग्यारह ए में, और एक है एक सौ बारह ए में। ये इतने सेक्शन के अंदर इसका income tax का रेट लिखा हुआ है, इसी हिसाब से देंगे। तो ये स्पेशल इनकम में आता है। ऐसे ही डिविडेंड इनकम भी एक स्पेशल इनकम में कैटेगरी में है। तो कैपिटल गेन और डिविडेंड इनकम ये एक स्पेशल इनकम है सर, ये एकदम स्पेशल इनकम है। तो जो आज Surcharge वाली कैलकुलेशन सीखी है, इनके अलावा इनकम हुआ तब अप्लाई होगा। मान लो मेरी इनकम होती है पचास लाख रुपए सैलरी से और एक लाख रुपए मेरी कैपिटल गेन से हो जाती है, तब Surcharge वाला कॉन्सेप्ट अलग तरीके से अप्लाई होगा, वैसे नहीं होगा। मतलब सर, मतलब सर आओ दिखाते हैं, आओ दिखाएं तुम्हें Surcharge का रेट। मैंने मिटा दिया था, वैसे इतना डीपली तो नहीं पूछा जाता, लेकिन मेरा मन करा मैं बता दूं। ये देखो, ये जो मैंने काटा पीटा किया था, यही तो मैं समझा रहा था कि इसके अंदर Surcharge, अगर आपकी इनकम कुछ इससे हुई, मान लो आपने एक घर बेचा और एक करोड़ रुपए की इनकम हो गई, तो Surcharge इस हिसाब से लगेगा। आपका न्यू हो चाहे ओल्ड हो, दोनों ही सिचुएशन में सेम रखा गया, इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। पचास लाख तक कुछ नहीं देना, पचास लाख से एक करोड़ तक दस परसेंट, एक करोड़ से दो करोड़ तक पंद्रह परसेंट, दो करोड़ से पांच करोड़ पंद्रह परसेंट, पांच करोड़ से पचास करोड़, मतलब भैया दस परसेंट एक करोड़ तक, बाकी सब पे पंद्रह परसेंट लगा दिया गया है, इसमें बदलाव नहीं हुआ। अब मान लो मैंने एक घर खरीदा, आप बताना मुझे कितना Surcharge लगेगा। पहले मैंने एक घर खरीदा है, घर खरीदा मैंने एक करोड़ का और बेचा बीस करोड़ का। मेरी इनकम बताओ पहले कितनी हुई। मैंने घर खरीदा एक करोड़ का और बेचा कितने का, बीस करोड़ का, तो इनकम बताओ कितनी होगी, जल्दी जल्दी बताओ मेरी इनकम कितनी होगी। मैंने एक करोड़ का घर खरीदा और मैंने बेचा बीस करोड़ का, मेरी इनकम बताओ कितनी होगी। आपकी गणित को आज टेस्ट ही कर लें, कितनी इनकम होगी बताओ, मेरी इनकम कितनी होगी। एक करोड़ का घर खरीद के बीस करोड़ का बेचा, अमित का उन्नीस करोड़, नायाब का उन्नीस करोड़। बोलो सर कैसे सवाल पूछ रहे हो, टाइप करने में भी टाइम वेस्ट हो रहा है। उन्नीस करोड़, हाँ। अब ये वाली इनकम घर खरीद के घर बेचा है, तो ये इनकम जाएगा किस कैटेगरी में, ये इनकम जाएगा कैपिटल गेन में, ये इनकम जाएगा कैपिटल गेन में एक सौ बारह सेक्शन में। ओहो ये स्पेशल है, ये इनकम कैपिटल गेन में। उस केस में भैया तुम्हें ये वाली चीजें अप्लाई करनी पड़ेंगी, ये सारी बातों को ध्यान रखना होगा। ये रेट उस केस में मेरी इनकम उन्नीस करोड़ है तो मेरे ऊपर Surcharge कितना लगेगा? मात्र पंद्रह परसेंट लगेगा। इनकम कितनी है? उन्नीस करोड़ रुपए है और Surcharge कितना लगेगा? पंद्रह परसेंट ही लगेगा, इससे ऊपर नहीं जा सकता, क्योंकि आप एक स्पेशल इनकम में आ गए हो जो कि क्या है हमारा, डिविडेंड से इनकम हो, एक सौ ग्यारह ए, एक सौ बारह ए ये शेयर से इनकम हो, ये अदर है। तो जब हम कैपिटल गेन पढ़ेंगे ना तो दोबारा इस पे घूम के आएंगे। मैं अभी बताना तो बहुत कोशिश कर रहा हूं, पर मुझे लग रहा है कि आपको ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड में जा सकता है, इसलिए मैं संभल संभल के बोल रहा हूं। तो बस मैंने एक हिंट दिया कि इसके अंदर रेट जो है कुछ स्पेशल रेट्स लग जाते हैं इसके अंदर, ठीक है ना, इसके अंदर थोड़े से स्पेशल रेट लगते हैं। क्या यहां तक आप समझ पाए मेरी बात को? मेरी बात को समझिए आज Surcharge. अगली क्लास के अंदर थोड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे, that is residential status. Chapter का नाम होगा रेजिडेंशियल स्टेटस। जितने बच्चे नए हैं वो थोड़ा पुराना पुराना देख लें। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अगेन कह रहा हूं, Surcharge वाला पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन रियल लाइफ में आपको आना बहुत जरूरी है, पता होना चाहिए सरकार कैसे टैक्स वसूलती है। चलिए सर, चलिए तो अगली क्लास में हम मिलेंगे। कब मिलेंगे अगली क्लास में? सेम टाइम पे। और अगली क्लास में स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत सिंपल सीधा साधा चैप्टर। चैप्टर का नाम है रेजिडेंशियल स्टेटस। तो मिलते हैं अगले चैप्टर के अंदर रेजिडेंशियल। कोई स्टूडेंट अगर ज्वाइन होना चाहता है बता दो भैया स्टार्ट हो गए। अब तो रिजल्ट भी आ गया सिक्स सेमेस्टर का, आपका रिजल्ट भी बस आने ही वाला है, ये मान के चलो, सिर्फ अभी रेगुलर का है। चलिए, very very good night. Hopefully आज की क्लास में आपको बोर नहीं हुए होगे, थोड़ी बहुत समझ में आई होगी, सारी चीजें आई होगी लगभग बातें। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। अपने दोस्तों में बताइए सर क्लासेस चल रही है और आपको मजा आ रहा है नहीं आ जा रहा है, ये भी बताना है आपको। मिलते हैं नेक्स्ट है। इक्कीस करोड़ है तो पंद्रह परसेंट क्यों लगेगा? मनन का कहना है सर पंद्रह परसेंट क्यों लगेगा? सर फर्स्ट थ्री नॉर्मल वाला लगेगा Surcharge. अर्नव, हाँ बिल्कुल। आ, ये क्यों लगेगा? क्योंकि आप कैपिटल गेन कमा रहे हो, आप कैपिटल गेन, ये जो रेट, ये वाले जो Surcharge है ना इधर वाले, ये वाले आपके तीन जगह से होने चाहिए। ये इनकम होना चाहिए सैलरी से, ये इनकम होना चाहिए हाउस प्रॉपर्टी से, ये इनकम होना चाहिए पीजीबीपी से, और एक अदर सोर्स के भी कुछ पार्ट से। अगर यहां से ये इनकम है तब ये आएगा। अगर ये इनकम आएगा कैपिटल गेन से, कोई सा भी कैपिटल गेन हो या फिर डिविडेंड से, तो इस केस में ये वाला रेट एक्टिवेट हो जाएगा, इस रेट की कोई वैल्यू नहीं लगेगा।
अभी देखो एक बच्चा पूछ रहा है सर पांचवें सेमेस्टर की क्लास कब से स्टार्ट होगी, बहुत बच्चों को पता नहीं है, स्टार्ट हो चुका है। मेरे पास अभी व्हाट्सएप पे पूछा है मोहित ने। क्लियर है? तो नेक्स्ट क्लास हम रखेंगे सर सेम टाइम पे और सेम जगह पे ही रहेगी क्लास, तो आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन पे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अच्छे से तैयारी करिए, अच्छे से मेहनत करिए, पिछला पूरा रिवाइज करिएगा, नोटिंग करके अच्छे से नोट कर लीजिएगा। मैं ऐसा नहीं है कि मैंने बताया कि भैया रेट सब कुछ बता दिया, मैं बीच बीच में बताता जाऊंगा रेट्स वेट्स के बारे में जैसे जैसे टॉपिक्स आएंगे। तो आप एक जगह रखिएगा स्लैब रेट, स्लैब रेट के बाद चार पांच पेज को आप छोड़ के रखिएगा, मैं बीच बीच में नए नए रेट्स भी बताता रहूंगा और कब क्या अप्लाई होगा मैं बताता रहूंगा बीच बीच में, ठीक है। चलिए sir, very very good night, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।